Good morning students. In this video we will learn about rural livelihoods. Livelihoods का मतलब होता है जीवन जीने के लिए पैसा कमाना जिनसे कि अपनी बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। तो गांव के लोग अपने जीवन को यापन करने के लिए किस किस तरीके से पैसा कमाते हैं, ये सब बातें अपन पढ़ेंगे इस वाले चैप्टर में। गांव में और शहरों में लोग बहुत सारे काम करते हैं अपनी रेगुलर इनकम के लिए। भारत में 65 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो विलेजेस में रहती है और विलेजेस में लोग अलग अलग तरह के ऑक्यूपेशंस करते हैं। इन सबको समझने के लिए अपन वल्लभपुर के गांव की एक केस स्टडी पढ़ते हैं। वल्लभपुर वेस्ट बंगाल में है। ये यहाँ की पॉपुलेशन वन थाउजेंड है। ज़्यादातर लोग खेती करते हैं। बहुत सारे लोग कुछ अलग तरह का ऑक्यूपेशंस भी करते हैं, जैसे कि कुछ लोग वीवर हैं, कुछ ब्लैक स्मिथ्स हैं, कुछ कारपेंटर्स हैं, पॉटर्स हैं, कार मेकर्स हैं, मेसन्स हैं, शॉपकीपर्स, ट्रेडर्स, वॉशरमैन, बार्बर्स और ऐसे ही बहुत सारे काम करने वाले लोग विलेज कम्युनिटी में रहते हैं। गांव में एक लोकल हाट या बाज़ार लगता है जहां पर कि ज़रूरत की बहुत सारी चीज़ें like grocery, clothes, medicines, fertilisers, seeds ये सब यहाँ पर मिलते हैं। यहीं पर चाय के छोटे छोटे टी स्टॉल्स हैं और ढाबा ढाबाज हैं जहाँ पर कि फूड आइटम्स बेचे जाते हैं और जो सेलर्स होते हैं वो अपने फैमिली मेम्बर्स की हेल्प के साथ में ये सामान बेचते हैं। यहाँ पर कुछ घर वीवर्स के हैं, वहाँ पर वो लोग कॉटन और जूट को बनाते हैं। वीवर्स के घर के पास में ब्लैक स्मिथ्स हैं जो बर्तन बनाते हैं लोकल मार्केट में बेचने के लिए। पास के टाउन में फैक्ट्री वर्कर्स और लेबर्स रहते हैं। यहाँ पर एक डेयरी बूथ भी है जहाँ पर गांव के लोग आते हैं और मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट जैसे कर्ड और चीज़ को बेचते हैं। इन्हें इनके मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स के लिए डेयरी बूथ के ऑनर से पैसा मिलता है। अब हमने ये देखा कि गांव में, वल्लभपुर का जो गांव है वहाँ पर लोग बहुत सारे काम करते हैं। कई तरह के किसान होते हैं, इसमें मिडिल फार्मर्स, लैंडलेस लेबर्स और बिग फार्मर्स, इन तीन के बारे में अपन बात करते हैं। सुखीराम एक किसान है, ये मिडिल फार्मर है। इसके पास 3.5 हेक्टेयर लैंड है जिस पर ये अनाज उगाता है। सुखीराम और उसके फैमिली मेम्बर्स मिलकर के अनाज उगाते हैं। कल्टीवेशन के टाइम पर हार्वेस्टिंग सीज़न में ये एक ट्रैक्टर किराए पर लेते हैं और हार्वेस्टर्स को लेते हैं अपनी हार्वेस्टिंग प्रोसेस को पूरा करने के लिए।
सुखीराम इतनी फ़सल उगा लेता है अपने खेत में कि वो अपनी फैमिली का पेट भर सके। टोटल प्रोडक्शन का 35 परसेंट वो मार्केट में बेच, बेचता है और बाकी का 65 परसेंट ओन कंजम्पशन के लिए रखता है। वो पैसा बचा रहा है ताकि वो एक ट्रैक्टर खरीद सके और उसे ट्रैक्टर हायर ना करना पड़े। दूसरी केस स्टडी में बीना है। बीना का हस्बैंड बिरजू है, जो कि गंगाधर के खेतों में काम करते हैं। ये लैंडलेस लेबर्स हैं। कमर तोड़ मेहनत करने के बाद में बीना को केवल पचास रुपये मिलते हैं और बिरजू को सत्तर रुपये मिलते हैं। बीना घर का काम कर कर, करके खेतों के अंदर काम करने आती है। बीना की जो डॉटर है वो जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करती है स्कूल से घर आने के बाद में। और ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है बीना और उसके हस्बैंड बिरजू के लिए इस तरह से अपने जीवन को बिताना। सूखे समय पर या उस समय जब खेती नहीं होती, उस समय पर बीना को मनी लेंडर से पैसा उधार कर लेना पड़ता है और बहुत मुश्किल से या कभी-कभी नहीं भी बीना और उसकी फैमिली वो पैसा चुका पाती है। गंगाधर, इसके पास 20 हेक्टेयर ज़मीन है गाँव के अंदर। इसने अपनी बहुत सारी ज़मीन किराए पर दे रखी है फार्मर्स को, जो कि उसे बहुत अच्छी अमाउंट पे करते हैं। इसके अलावा गंगाधर के एक शुगर मिल और एक फ्लोर मिल भी है और उससे उसे बहुत सारी एक इनकम होती है। अब बच्चों, इन सारे एग्जाम्पल्स में हमने देखा कि गंगाधर के पास बहुत बड़ी ज़मीन है, तो वो फार्मर्स जिनके पास फाइव हेक्टेयर्स या इससे ज़्यादा ज़मीन होती है वो लार्ज फार्मर्स कहलाते हैं, वो रिच होते हैं, इनके पास बड़ी-बड़ी ज़मीनें होती हैं जिससे इनको बहुत ज़्यादा इनकम होती है। इनके गंगाधर जैसे किसानों के पास में एडिशनल सोर्सेज भी होते हैं इनकम के। ये अच्छे बीज खरीद पाते हैं, अच्छे फर्टिलाइज़र्स और मॉडर्न मशीनरी को एग्रीकल्चर के अंदर यूज़ करने में केपेबल होते हैं। सुखीराम जैसे किसान मिडिल फार्मर्स होते हैं, ये इतना ही पैसा कमाते हैं कि थोड़ा बहुत ये सेविंग्स कर सके और बाकी का पैसा ये अपने फैमिली के सर्वाइवल के लिए खर्च करते हैं। छोटे किसान भी होते हैं जिनके पास टू हेक्टेयर्स या इससे कम ज़मीन होती है। इनके लिए अपनी ज़रूरतें पूरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। ये मनी लेंडर से पैसा उधार लेते हैं या सीड्स उधार लेते हैं अपने खेतों में बोने के लिए। फसल काटने के समय पर ये वो जो लोन इन्होंने उधार लिया था उसे सेटल करते हैं और इनके पास बहुत ही कम पैसा बचता है, जिससे कि ये कुछ ही महीनों तक अपने परिवार के साथ में सरवाइव कर पाते हैं। बाकी के महीनों के लिए ये अपनी इनकम को सप्लीमेंट करने के लिए दूसरे काम तलाश करते हैं। बीना और बिरजू जैसे लोग लैंडलेस लेबर्स या लैंडलेस फार्मर्स होते हैं। अब इस चैप्टर में हमने देखा कि किसानी तो सभी कर रहे हैं, लेकिन लोगों की इनकम में बहुत ज़्यादा अंतर है। बड़े फार्मर्स की बहुत अच्छी इनकम होती है, मिडिल फार्मर्स की मॉडरेट इनकम होती है, स्मॉल फार्मर्स की बहुत ही कम इनकम होती है, उन्हें लोन लेना पड़ता है और जो लैंडलेस लेबर्स होते हैं उनकी तो सरवाइव करने जितनी भी इनकम नहीं होती। इंडिया में 80 परसेंट रूरल पॉपुलेशन जो है वो स्मॉल फार्मर्स हैं या लैंडलेस लेबर्स हैं। ये केवल 20 परसेंट फार्मर्स जो हैं ये लार्ज या मिडिल फार्मर्स हैं जो कि अपने प्रोड्यूस को मार्केट में बेच पाते हैं। Other occupations in village, farming के अलावा बहुत सारे ऑक्यूपेशंस हैं जो कि विलेजेस में किए जाते हैं। रूरल एरियाज़ में लोग फॉरेस्ट से कलेक्शन करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री मतलब पशुपालन करते हैं, डेयरी प्रोड्यूस मतलब दूध और दूध से बने हुए सामानों को बेचते हैं, मछलियाँ पकड़ते हैं और इसी तरह के बहुत सारे काम। टेंडू लीव्स का कलेक्शन, हनी, हर्ब्स ये फॉरेस्ट से कलेक्ट करते हैं और इन्हें ट्रेडर्स को बेचते हैं अपनी एडिशनल इनकम के सोर्स के रूप में। बहुत सारे प्रोफेशनल लोग भी जैसे डॉक्टर, नर्सेज, टीचर्स ये अपनी सर्विसेज को दे करके अपने लिए इनकम अर्न करते हैं, ये भी विलेज कम्युनिटी में पाए जाते हैं। और इस तरह से इस वीडियो में हमने सीखा कि विलेज में फार्मिंग और नॉन फार्मिंग दोनों ही तरह की एक्टिविटीज़ इनकम के सोर्स हैं। Thank you, have a nice day.